महाराष्ट्रात अवकाळी पाऊस झालाय, पिकांचं नुकसान झालंय, शेतकरी पुन्हा एकदा चिंतेत आहे. पुढचे दोन दिवस काय परिस्थिती असणार आहे याबाबत आपण आणखीन जाणून घेणार आहोत डॉक्टर अनुपम कश्यपी यांच्याकडनं, जे हवामान खात्याचे प्रमुख आहेत पुण्यात. अ, आपण बघतोय की महाराष्ट्रात गेल्या काही दिवसांपासून अवकाळी पाऊस झालाय, ज्यामुळे अनेक पिकांचं नुकसान झालंय.
यस,
अ, अजून आणखी किती दिवस आपल्याला अवकाळी पाऊस बघायला मिळणार आहे?
जैसे कि अभी ये जो फेज चल रहा है ये पीरियड में we are expecting another 48 days, 48 तास, अड़तालीस तास आपका ऐसा संभावना रहेगा, जो कि बोला जा रहा है विंड इंटरैक्शन। एक पश्चिमी विक्षोभ वेस्टर्न डिस्टर्बेंस आगे आ रहा है एवं साउथ ईस्टर्ली सदर्ली ये ट्राफिन ईस्टर्ली ये दोनों एवं वेस्टर्ली हवा ये दोनों का जो टकराव यानी कि इंटरेक्शन ये स्पेशली हो रहा है areas of Madhya Pradesh, north central part of Maharashtra including Vidarbha, little bit area of Chhattisgarh एवं ये एक्सपेक्टेड है आगामी 48 तास।
पुढच्या, अ, पुढच्या अठ्ठेचाळीस तासात, पुढच्या अठ्ठेचाळीस तासात महाराष्ट्रातल्या कुठल्या भागांमध्ये आपल्याला पाऊस दिसेल?
यस, मैं आता हूँ। एवं ये थोड़ा बहुत इसमें जो अभी पावसाची स्थिति ये थोड़ा बहुत कंटिन्यू करने का संभावना लग रहा है, बिकॉज एक बंगाल के खाड़ी में near south Andaman sea area यहाँ पे एक गहरा कम दबाव क्षेत्र बन चुका है एवं इसका वेस्ट नॉर्थ वेस्टवर्ड मूवमेंट के साथ एक्सपेक्टेड कल तक डिप्रेशन यानी कि अवदाब क्षेत्र एवं इसके बाद वो साइक्लोनिक स्टॉर्म परिवर्तित हो सकता है एवं मूवमेंट के वजह से हमारे प्रदेश का स्पेशली दक्षिण मध्य पूर्वी हिस्सा ये जगह कुछ नमी आ, चार पांच तारीख तीन, तीन तारीख ऑनवर्ड, दिसंबर तीन ऑनवर्ड चार पांच ये पीरियड कुछ नमी मिलेगा, आंशिक ढगाळ वातावरण दैट पीरियड होण्याची शक्यता। अभी जो विंड इंटरैक्शन जो trough in westerly and trough in easterly ये दोनों का जो टकराव हो रहा है ये रीजन ये इस वजह से जो है north central Madhya Maharashtra, north of Marathwada एवं एंटायर विदर्भा, साथ में एमपी का स्पेशली सदर्न हिस्सा, ये सब जगह मेघगर्जना कडकडाट सहित पावसाची शक्यता आहे नेक्स्ट 48 आवर्स एवं इसके बाद कमी होणार आहे। आणि
याच्या, अ, स्व-, पुढचे अठ्ठेचाळीस तास जसं तुम्ही सांगितलं की आपल्याला दक्षिण मराठवाडा, विदर्भ आणि, अ, पश्चिम महाराष्ट्रातही आपल्याला पुढचे अठ्ठेचाळीस तास काही प्रमाणात पाऊस दिसू शकतो.
यस,
अ, मात्र, अ, याच्या पुढे जी परिस्थिती आहे ती कशी असणार आहे?
यस,
हा अवकाळी पाऊस पडायचा बंद होणार आहे का?
आ, देखिए, इसमें जो बताया एक्सट्रीम नॉर्थ ऑफ मध्य महाराष्ट्र एवं नॉर्थ ऑफ मराठवाड़ा, यहाँ पे इवन गारपीट संभावना आज के दिन एक फेंट चांस लग रहा है, बट मेघगर्जना कड़कड़ाहट तो रहेगा ही एवं दैट विल कंटिन्यू जैसे बताया अड़तालीस तास। ये इसके बाद अड़तालीस तास के बाद 72 hours means next another 24 hours, ये पीरियड हलका पावसाची, बहुत ही हलका ते हलका पावसाची शक्यता राहील। मेघगर्जना कडकडाट कमी होणार आहे। नाउ योर क्वेश्चन इज अभी दोबारा ऐसा कैसे कब होगा स्थिति? देखिए जो अभी मॉनिटर कर रहे हैं ये ईस्टर्ली ट्रैप मोरलेस कंटिन्यूअसली चल रहा है एंड सेंडिंग हमारे प्रदेश में ये साउथ ईस्टर्ली या साउथ साउथ ईस्टर्ली या सदर्ली हवा के साथ बंगाल के खाड़ी होते हुए नमी काफी पहुंच रहा है। समय समय पर देखा जा रहा है कि ये जो ट्रफ इन ईस्टर्ली ये बना हुआ है एवं इस वजह से भी नमी अरब सागर से भी कुछ एंड मेनली बंगाल के खाड़ी से मिल रहा है। अभी पश्चिम विक्षोभ, विंटर इज अप्रोचिंग, पश्चिम विक्षोभ ये पीरियड में काफी कम, क्वाइट कॉमन होता है। पश्चिम विक्षोभ यदि स्ट्रांग होगा उसके वजह से जो इंड्यूस्ड ऊपरी हवा चक्रवात ये राजस्थान या एमपी के ऊपर बनेगा या गुजरात के ऊपर बनेगा, तब फिर से ये जो ऊपर से आ रहा है नमी के साथ ठंडा हवा, नीचे से आ रहा है नमी के साथ गर्म हवा, एवं ऑब्वियसली ये सेंट्रल इंडिया एवं हमारे प्रदेश का एक्सेप्ट साउथ का छोड़ के बाकी पूरा एवं कोंकण का कुछ हिस्सा छोड़ के बाकी प्रदेश पूरा वल्नरेबल हो सकता है। अभी राइट नाउ नहीं चांस, ये फेज जैसे बताया अड़तालीस तास के बाद संभावना कम हो जाएगा, but next twenty subsequent twenty four hours पावसाची शक्यता राहील एवं जैसे बताया थर्ड ऑनवर्ड फोर्थ फिफ्थ कुछ नमी बढ़ेगा बिकॉज ऑफ जो साइक्लोनिक स्टॉर्म बनने जा रहा है उस वजह से कुछ नमी प्रदेश का स्पेशली साउथ सेंट्रल ईस्टर्न पार्ट इसमें कुछ नमी मिलेगा तो होगा। तो अवकाळी पाऊस ओवरऑल ये पीरियड माने पोस्ट मानसून एवं विंटर आने से पहले तक ये पीरियड में एक आधा बार होने का संभावना है।
आणि, अ, जसं तुम्ही म्हटलं की विंटर्स यायच्या आधीपर्यंतची ही शक्यता आहे, विंटर्सची साधारण आपल्याला लक्षणं कधीपासून दिसायला सुरुवात होतील?
यस, बेसिकली देखिए ये जो आ, आ, आपका ट्रफ इन ईस्टर्लीज के वजह से काफ़ी नमी प्रदेश में बार बार आ रहा है एवं ये जो विंड इंटरैक्शन ये वजह से अभी जैसे बताया मेघगर्जना कडकडाट सहित बादल पावसाची शक्यता, तो नॅचरली ढगाळ वातावरण, आंशिक ढगाळ वातावरण एवं समय समय पर सामान्यतः ढगाळ वातावरण दैट विल कंटिन्यू। ये अभी अगला 48 तास चलेगा, फिर दो तीन दिन गैप देके थर्ड इवनिंग ऑनवर्ड फोर्थ फिफ्थ ये पीरियड थोड़ा बहुत ढगाळ वातावरण रहण्याची शक्यता है। तो ये पीरियड में जैसे ही ढगाळ वातावरण रहेगा, नाइट टाइम जो लॉन्ग वेव रेडिएशन एस्केप होता है नहीं हो पाएगा, नेचुरली रात का तापमान बढ़ जाएगा। अभी आप फील करेंगे कि नाइट टाइम टेम्परेचर थोड़ा सा अनकंफर्टेबल, जो चिल ये पीरियड होना चाहिए बिल्कुल मिसिंग। दो दिन पहले भी जो था अभी उतना नहीं है, बट फिर भी शॉर्ट पीरियड के लिए जैसे आज सुबह पास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स थोड़ा बहुत फॉल हुआ, अराउंड टू डिग्री फॉल हुआ, लेकिन अभी एक्सपेक्ट कर रहे हैं आज के दिन भी मामूली फॉल हो सकता, बट कल से फिर थोड़ा न्यूनतम तापमान किमान तापमान बढ़ण्याची शक्यता आहे।
अ, त्यामुळे जसं त्यांनी आपल्याला सांगितलं की पुढच्या चोवीस तासात, अ, पाऊस पडण्याची शक्यता नाकारता येत नाही, ती शक्यता आहे आणि मग थोडे दिवस पाऊस पडणार नाही, मात्र तीन डिसेंबरच्या पुढे पुन्हा एकदा पाऊस पडण्याची शक्यता आहे, कारण जी आर्द्रता आहे ती आर्द्रता, अ, वाढत जाणार आहे. त्याच्यामुळे पुन्हा एकदा मध्य महाराष्ट्र, विदर्भ आणि मराठवाडा या तीन भागांमध्ये आपल्याला पुन्हा एकदा पाऊस पडेल अशी शक्यता जी आहे ती त्यांच्याकडनं वर्तवण्यात आली आहे. कॅमेरामॅन अमोल गवाळेसह देवयानी अदलाबादकर, ABP MAJHA, पुणे.
ABP MAJHA, उघडा डोळे, बघा नीट.